हाय हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. तो आज की वीडियो में हम लोग बनाने वाले हैं अपने RC truck का पार्ट फाइव। यहाँ पर दोस्तों इस वाले पार्ट का जो नाम है वो सकेल। यहाँ पर मुझे भी सही से समझ में नहीं आया कि ये क्या है, बट इसे नॉर्मली हम लोग कह सकते हैं कि जो हमारा पत्ती स्टॉल होगा तो पत्ती का जो होल्डर है वही बनने वाला है। तो यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों सारे ट्रक का जो चेचिस का टोटल पार्ट्स का नेम है यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। तो चलिए फटाफट अब इसको हम मेकिंग शुरू करते हैं। यहाँ पर दोस्तों बता दूं इससे पहले जो है वो चार पार्ट बन चुका है। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो मेरे चैनल को विजिट करके देख सकते हैं, क्योंकि नॉर्मली अगर इस वीडियो को देख लेते हैं और अगर काम शुरू करते हैं तो बहुत सारा प्रॉब्लम आएगा, तो बेहतर होगा कि सारे वीडियो को देख लेते हैं। इसलिए फटाफट वीडियो को शुरू करते हैं मेकिंग। यहाँ पर दोस्तों इस वाले पार्ट्स का नाम है, वैज्ञानिक नाम जो है वो सकेल है। और यहाँ पर दोस्तों नॉर्मली इसे कह सकते हैं पत्ती होल्डर। यहाँ पर सोकर सस्पेंशन वगैरह जो भी है सारा चीज़ इस चीज़ में इंस्टॉल हो सकता है। तो यहाँ पर हमारे ट्रक में सोकर सस्पेंशन नहीं है, पत्ती है, मतलब स्प्रिंग है, तो वो इसी में आकर इंस्टॉल होगा। तो चलिए फटाफट अभी इसका मेकिंग शुरू करते हैं और वीडियो को पूरा देखें, क्योंकि अगर थोड़ा सा देखेंगे तो सही से समझ में नहीं आएगा। और दोस्तों एक बात बता दूं कि ये वाला जो पार्ट्स है ये 50 से 60 के जी 70 के जी तक वेट लेकर आसानी से चल सकता है, क्योंकि ये फुल्ली मेटल है। बट यहाँ पर हमारा ट्रक जो है वो 20 से 25 के जी तक ही वेट लेकर चलेगा, तो यहाँ पर इतना वेट इसमें नहीं पड़ने वाला। बट अगर नॉर्मली आप लोग और ज़्यादा वेट देकर बना मतलब बनाना चाहते हैं तो इस वाले में आसानी से 60 से 70 के जी तक वेट ले लेगा। यहाँ पर दोस्तों इस वाले पार्ट को बनाने के लिए सबसे पहले हमें मार्क करना होगा। तो यहाँ पर दोस्तों मेरे पास एक कार्टून का टुकड़ा है और यहाँ पर दोस्तों एक बात बता दूँ कि हमारे पत्ती का जो साइज़ है वो सेवन से एट एम एम के लगभग में है। तो यहाँ पर जो मैं मार्क करूँगा वो टेन एम एम के लगभग में मार्क करूँगा। थोड़ा सा हमारा स्पेस रहेगा तो काफ़ी अच्छा रहेगा, खेलने में ज़्यादा आसानी होगी। तो सबसे पहले इसे मार्क कर लेना, मार्क करने के बाद इसे कट कर लेना है। तो यहाँ पर दोस्तों ये देख सकते हैं कुछ इस तरीके से कंप्लीट हुआ है, मतलब चार कोना में अलग-अलग निकला हुआ है। तो अभी इसे करना क्या है, दो पीस जो है वो ऊपर की ओर उठ जाएगा, दो पीस जो है वो नीचे की ओर चला जाएगा। तो ये बस एक फार्मूला है। अभी इसको जो है थोड़ा सा अपने हिसाब से डिज़ाइन आप कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने जो डिज़ाइन किया है वो देख सकते हैं किस तरीके से है। यहाँ पर दोस्तों मैंने जो फार्मूला तैयार किया था तो यहाँ पर हमारे पास है टू पॉइंट फाइव एम एम का आयरन सीट और उसे उसमें रख के अच्छे से मार्क कर लेना है। और यहाँ पर दोस्तों मेरा टोटल जो है वो एट पीस बनने वाला है। तो यहाँ पर देख सकते हैं मैंने तीन पीस मार्क किया है, बाकी फटाफट इसे पहले कट कर लेते हैं। नॉर्मली दोस्तों यहाँ पर मैंने डबल लाइन मारा है। डबल लाइन मारने का भी रीज़न मैं आप लोगों को आगे दिखाता हूँ। तो अभी फटाफट यहाँ पर इसे ग्राइंडर से कट कर लेते हैं। यहाँ पर मेरे पास टूल सौ मशीन है जिसे मैंने खुद से बनाया था, इसका वीडियो मेरे चैनल पे है, तो अगर चाहे तो इसे भी देखकर आप घर पे आसानी से बना सकते हैं। तो अभी चलिए फटाफट इसे कट कर लेते हैं सारे को।
तो यहाँ पर दोस्तों कट होने के बाद कुछ इस तरीके से कंप्लीट हुआ है। मुझे लगता है ये थोड़ा थोड़ा प्लेन के जैसा दिख रहा है, बट फटाफट अभी करना क्या है यहाँ पर देख सकते हैं। दो पीस जो है वो नीचे की ओर मोड़ना है, दो पीस जो है वो ऊपर की ओर मोड़ना है। यहाँ पर दोस्तों बीच में मैंने थोड़ा सा कट किया है तो वो भी आगे आप लोगों को समझ में आ जाएगा। अभी फटाफट इसे मोड़ लेते हैं। मोड़ने का तरीका भी आप लोग देख लें, क्योंकि अगर मान लीजिए आप लोग मोड़ते हैं किसी और चीज़ से तो हो सकता है थोड़ा सा प्रॉब्लम हो। तो यहाँ पर मैंने इसे बेस में टाइट किया और अभी इसमें करना कुछ नहीं है, फटाफट हथौड़ी से मार के धर के कूट देना है, मतलब ठोक देना अच्छे से, तो ये जो है वो मुड़ के अच्छे से बन जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं एक साइड मुड़ चुका है, दूसरा साइड जो है यहाँ पर पिलास से पकड़ के और उसके बाद फिर दूसरे पिलास से पकड़ के हल्का सा मोड़ देना है। उसके बाद फिर हथौड़ी से पकड़ के इसे अच्छे से ठोक लेना है और उसके बाद थोड़ा सा ये आड़ा टेढ़ा हो जाएगा तो उसे पिलास से अच्छे से पकड़ के सीधा कर लेना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं हमारा दो पीस जो है वो नीचे की ओर मुड़ चुका है। अभी ये जो दो पीस बचा हुआ है इसे दोनों को ऊपर की ओर मोड़ना है। तो यहाँ पर दोनों साइड हम पिलास से पकड़ेंगे और बहुत ही आसानी से ये दोनों ऊपर की ओर मुड़ जाएगा। तो अभी फटाफट इसे भी मोड़ लेते हैं। यहाँ पर दोस्तों ये मेटल है, बहुत ही ज़्यादा हार्ड मेटल है, तो इसे मोड़ना ज़्यादा आसान नहीं है और बहुत ही ज़्यादा मुश्किल भी नहीं। यहाँ पर दोस्तों मुड़ चुका है, हमारा टोटल कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ पर थोड़ा सा छोटा बड़ा है तो उसे अच्छे से ग्राइंडर से कट करके फ्रेश कर लेंगे। और यहाँ पर देख सकते हैं ये एट पीस हमारा कंप्लीट हो चुका है। नीचे छोटा छोटा जो सीट है वो भी मैंने कट किया है, तो उसका जो साइज़ है वो 2.5 सेंटीमीटर इसका जो चौड़ाई है और लंबाई जो है वो 6 सेंटीमीटर है। तो यहाँ पर दोस्तों उसे भी आठ पीस कट करना है और कुछ इस तरीके से रख के वेल्डिंग करवा लेना। यहाँ पर दोस्तों वेल्डिंग करवाने के लिए आप कहीं अपने आसपास आस पड़ोस में जाकर देख सकते हैं, वेल्डिंग हो जाए तो काफ़ी अच्छा है। यहाँ पे इलेक्ट्रिक वेल्डिंग भी हो सकता है, बट इलेक्ट्रिक वेल्डिंग थोड़ा सा जो है वो भद्दा हो जाएगा, मतलब ज़्यादा मटेरियल इसमें चला जाएगा। तो मैंने यहाँ पर जो है वो गैस वेल्डिंग करवाया है। गैस वेल्डिंग में भी दोस्तों यहाँ पर मैंने फर्स्ट में आयरन वेल्डिंग करवाया था, मतलब लोहे का वेल्डिंग करवाया था। बाद में जब मैंने इसे देखा कि ये ज़्यादा मोटा हो गया, तब फिर बाद में मैंने इसे पीतल का वेल्डिंग करवा लिया। पीतल का वेल्डिंग बहुत ही ज़्यादा स्मूथ और बहुत ही ज़्यादा फिनिशिंग होता है। तभी चलिए फटाफट सारे को वेल्डिंग कर लेते हैं।
यहाँ पर दोस्तों हमारा सारा वेल्डिंग हो चुका है। अब टाइम है इसे ट्रक में इंस्टॉल करने का। तो इंस्टॉल करने से पहले दोस्तों कुछ चीज़ों को समझ लेते हैं। यहाँ पर दोस्तों हमारा पत्ती जो इंस्टॉल होगा तो यहाँ पर सबसे पहले छः पीस होल करना है। यहाँ पे हमारा जो चेचिस है वो एल्युमिनियम का है, तो एल्युमिनियम में यहाँ पे हमारा स्क्रू टाइट नहीं होगा। इसके लिए मैंने जो हमारा होल्डर है उसी के साइज़ का मैंने एक पत्ती कट किया है और अंदर के साइड में दिया है। यहाँ पर इसमें जो है वो थ्रेड बना हुआ है। जितना साइज हमारा होल उस वाले पत्ती में है उसी का नाप का ये वाला होल है। यहाँ पर देख सकते हैं सारा होल जो है वो एक दूसरे से मैच कर रहा। मैंने यहाँ पर इसे फेविक्विक से चिपका दिया था और मिलाकर इसे जो है वो होल किया है। तो यहाँ पर अभी नॉर्मली करना क्या है, वो वाले को अंदर की ओर डाल देना है और उसके बाद फिर बाहर से स्क्रू को कस देना है। तो इससे जो होगा क्या कि हमारे ट्रक को डबल मजबूती मिलेगा। एल्युमिनियम का चेचिस है तो यहाँ पर अंदर के साइड में मेटल मिल जाएगा, बाहर से भी मेटल हो जाएगा और मिडिल में जो है एल्युमिनियम का चेचिस रह जाएगा। तो इस तरीके से हमारा जो है बहुत ही ज़्यादा मजबूत हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो काफ़ी अच्छा लगा होगा, आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। और इससे पहले का वीडियो अगर आपने नहीं देखा है तो वो भी जाकर देख ले। अगर आप खुद का एक साइंस प्रोजेक्ट बनाना चाहते हैं, RC truck, हॉबी ट्रक बनाना चाहते हैं, या फिर आपके घर में छोटे बच्चे हैं उसके लिए अगर आप बनाना चाहते हैं तो ये काफ़ी अच्छा है, काफ़ी यूज़फुल है और भी बहुत सारे चीज़ों में इसे आप यूज कर सकते हैं। तो अभी देख सकते हैं ये भी हमारा यहाँ पे इंस्टॉल हो चुका है। अभी दूसरे वाले को भी इसी तरीके से इंस्टॉल कर लेना और यहाँ पे हमारा जो है वो आ, व्हील जहाँ पे मैंने पत्ती को इंस्टॉल करके रखा है तो वो कुछ इस तरीके से यहाँ पे हमारा इंस्टॉल हो जाएगा। यहाँ पर दोस्तों पत्ती होल्डर यहाँ पर कुछ इस तरीके से सारा चीज़ इंस्टॉल हो चुका है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग जो है रियर एक्सल, फ्रंट एक्सल को इंस्टॉल करेंगे और सारे पार्ट्स को यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक पार्ट्स वगैरह को नेक्स्ट वीडियो में इंस्टॉल करेंगे। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो अच्छा लगा होगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें, अपने भाई को सपोर्ट करें और चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।